नमस्कार दोस्तों तो चलिए आज हम इलेक्टिक सिटी चेप्टर यानि विधुड को रिविजन करते हैं इलेक्टिक सिटी को जानने से पहले हम परमानों को देखेंगे तो चलिए परमानों किसी पदार्थ का वह चोटा से छोटा कन है जो रसाइनिक किरियाओं में भाग ले सके अथवा रसाइनिक किरियाओं के द्वारा अपिर्था किया जा सके उसे परमानों कहते हैं यानि एटम यह परकिर्ति में सोतंत रूप में विद्वान नहीं रहता है यह मुखेता प्रोट्रोन तो था निट्रोन तो था एलेक्ट्रोन से बना होता है प्रोट्रोन निट्रोन तो था एलेक्ट्रोन ये परकृतिक के मूलकन माने जाते हैं प्रोट्रोन तो था निट्रोन परमानू के नाभिक में विधमान दाते हैं जो परमानु का केंद्रिये डेंसिटी का भाग होता है प्रोटोन पर प्लस वन पॉइंट सिक्स गुने टेन पर मैनस उनस कुलम का बेस होता है जबकि प्रोटोन का भजन वन पॉइंट सिक्स गुना टेन पर पावर मैनस चोविस ग्राम होता है जबकि प्रोटोन का खोच गो वही हम इलेक्ट्रोन का चार्ज देखेंगे इलेक्ट्रोन पर चार्ज माइनस 1.6 गुने 10 पर पावर माइनस 19 कुलम होता है जबकि इलेक्ट्रोन का बजन यहीं दर्मियान 9.1 गुना 10 पर पावर माइनस 28 ग्राम होता है जबकि इलेक्ट्रोन का खोज जजे थॉंसन ने किया है मैं हम निễत्रों को देखते है तो निचिया कोई डी데 कोई अब moż चार्ज नहीं होता ह्या चार्जुमाइश होता है जबकि नियुट्रों का बजन और सबसे पहले इलेक्ट्रोन के अबेस का सभलता पुर्वक निर्धारन मिलिकन के द्वारा तेल बूंद परियोग विदी से किया गया इलेक्ट्रोन की तरंग परकृति के खोई भी बुरुगली नकी थी कि चलिए अब हम मुख्त Еलेक्ट्रोन क्या होते हैं इसको देखते हैं अधिकांस धातुमें की अंतिम कच्छा में केवल एक या दो इलेक्ट्रोन होते हैं जिन्हें मुक्त इलेक्ट्रोन कहा जाता है नाभिक से दूर होने के कारण ये लगभग मुक्त अवस्था में होता है इसलिए इसे मुक्त इलेक्ट्रोन कहते हैं मुप्त इलेक्ट्रोन के कारण ही चार्ज कंड़क्टर के एक सीरे से दुसरे सीरे तक पहुंचता है सौलिड मेटल के तार में बिधुत धारा का परवा मुप्त इलेक्ट्रोन के कारण ही होता है जबकि electrolytes यानि बैधूत अपगट में धारा का परवा आयन के कारण होता है अब चलिए हम चार्ज को देखते हैं चार्ज यानि अबेस या किसी पदार्थ का हुआ गुन है जिसके कारण कोई बस्तू बैधूत अकर्शन या बिकर्शन या ट्रेक्शन और रिपल्शन का अनुभव करती है चार्ज का SI मातरक कुलंब जबकि CGS मातरक अश्टेट कुलंब होता है इसे C से परदासित करते हैं अबेस का मातरक अबेस के लिए धन और रिन सब्ज का परियोग सरप्रथम बिंजमीन फ्रैंक्लिन ने किया था बस्तूओं को अपसोशित करने की परकिरिया सरप्रथम थेल्स ने बताई थी थेल्स के अनुसार जब कांच के टुकड़े को रिसम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो कांच का टुकड़ा इलेक्ट्रोन त्याग करने के कारण धनावेसित हो जाता है तथा रिसम का कपड़ा इलेक्ट्रोन गरहन करने के कारण धनावेसित हो जाता है फिल्स के नुसर क्यों बरबर ऐनी जहां की यो बरबर हो गए हुद्पन अबेस इन बरबरों की इस्तियाग या गिरहन किये गई एलेक्ट्रोन की संग क्या ऐ ब रबर हो गईए एलेक्ट्रोन का अबेस कुछ और पांट देखते हैं चार्श-स रिलेटेड यह दर्मियान के समान बैदूत अवेस प्रोटोन तथा निट्रोन का अंत्रिक गुन है दर्मियान के बिना अवेस का अस्तित्व नहीं हो सकता जबकि अवेस के बिना दर्मियान का अस्तित्व हो सकता है जिन कनों का विराम दर्मियान सुन होता है वे कन अवेसित नहीं हो सकते ज से इसिताहर के घृष्ण प्रेवर्ण अथवां चालर द्वार्ण द्वारा अप्सोषित क्या जा सकता है एग अब चलिए हम चार्ज देन्सिटी को देखते हैं है चार्ज देन्सिटी तीन परकार का होते हैं एक लिनियर चाई देन्सिटी यह परती एकांक लंबाई पर कुल अवेश की मातरा को रैखिक अवेश घ्हनत्प कहते हैं इसका मातरक कुलम पर मीटर होता है इसका दूसरा टाइप सता अवेस घनत्प परती एक कांक छेतरफल पर कुल अवेस की मातरक को सता अवेस घनत्प करते हैं इसका मातरक कुलम बटा पर मीटर स्क्वाइर होता है तिसरा अवेश घनत्व परति एकांक आईतन पर कुल अवेशों की मातरा को अवेश घनत्व करते हैं इसका मातरा सी बटा मीटर क्यों होता है अब चलिए हम कुलाम का नियम देखते हैं अगर कोई अवेश Q1 तथा Q2 एक दूसरे से आर दूरी पर हो तो उनके बीच कार करने वाला बैधूत अकासन बल उनके अवेशों के गुननफल के समनोपाती तथा उनके बीच की दूरी के बर के विटकरवानोपाती होता है चलिए इसको देखते हैं इसको फर्ष्ट समीकरण मान लेते हैं अगर दोनों को स्वल्प करते हैं तो इसको स्वल्प करते हैं तो फोर्स बरबर प्रोपोर्शनल हटेगा तो के कॉंस्टेंट जाने की वन गुना क्यू टू बटा आर स्क्वाइर होगा इसको टोटल स्वल्प करेंगे तो अगर यहां के का भेलू देखे तो नाइन गुना टेन पर पावर नाइन न्यूटन मीटर स्क्वाइर बटा कॉलम स्क्वाइर होता है इस सूत्र के द्वारा चुंबाकिये धुर्वों के बीच का अबड़ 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 अबड़